किसी भी IPO के सब्सक्रिप्शन का स्टेटस हम कहाँ पे देखें? जैसे आपको पता है कि हर IPO कुछ दिन के लिए खुलता है, कोई तीन चार दिन के लिए, कोई छः दिन के लिए, और उस पीरियड में किस समय कितना सब्सक्रिप्शन उसमें हो चुका है, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स कितने आए हैं, retail investor कितने आए हैं, ये सारी चीज़ें जो है वो आप कहाँ देख सकते हैं, ये हम यहाँ पे जो है वो वो आपको बताते हैं। तो आइए मेरे डेस्कटॉप पे आइए। सबसे पहले हम यहाँ पे जाके देखते हैं कि अभी जैसे ये बिड्स वाले सेक्शन में ये Zerodha में दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ पे IPO वाले सेक्शन में अभी मैंने जैसे ये तीन IPO में मैंने अप्लाई किया हुआ है, ये SME IPOs है, मैं आपको बता दूं। तो मान लीजिए जैसे आज आज 28 मई है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, और ये जो है जीएसएम फॉइल का IPO आज बंद होने वाला है। तो मैं इसका स्टेटस देखना चाहता हूँ। तो स्टेटस देखने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आप जो है वो गूगल पे जाएंगे सबसे पहले, और आपको देखना है कि ये जो शेयर है वो BSE में लिस्ट हो रहे हैं या NSE में लिस्ट हो रहे हैं या दोनों में लिस्ट हो रहे हैं। तो उसमें अगर जैसे BSE का कोई शेयर है जो BSE में लिस्ट हो रहा है तो आप BSE IPO करके यहाँ पे सर्च कर सकते हैं और पहला जो लिंक है वो आप यहाँ पे खोल सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो लेटेस्ट IPOs क्या चल रहे हैं, पुरानों का क्या स्टेटस है और आपकी एप्लीकेशन का स्टेटस देखना है तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये हो गया, यहाँ पे आप BSE के लिए देख सकते हैं। इसी तरह से हम गूगल पे जाके अगर NSE का देखना है तो NSE IPO हम यहाँ पे देखते हैं। इसमें भी आपको जो पहला लिंक मिलेगा आप उस पर क्लिक कर सकते हैं। तो अभी जैसा कि आप देख सकते हैं ये Zerodha में इस समय तीन IPO जो हैं वो लाइव हैं आपके सामने। एक है विलास, बीकन और जीएसएम फॉइल, ये तीनों NSE के IPO हैं। तो तीनों आपको जो है वो यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, बीकन, विलास और जीएसएम फॉइल। अब इसमें से आज जीएसएम फॉइल बंद होने वाला है, तो मैं देखना चाहता हूँ कि इसके आ, क्या मतलब कितने लोगों ने जो है ये इसमें अप्लाई किया है वगैरह। तो ये इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको यहाँ पे इस पर क्लिक करके, ये देखो मोटा मोटा तो आपको वैसे यहाँ से ही पता लग जाता है कि NSE में जो बिड डिटेल है सारी कैटेगरीज में वो कितने भर चुके हैं। देखिए ऑफर्ड कितने थे, जैसे हम जीएसएम का देख रहे हैं तो यहाँ पे लिखा है कि 34 लाख शेयर जो है वो ऑफर किए गए थे, उसके लिए कितनी बिड्स आ गई हैं, मतलब कितने शेयर्स की बिड आ, आ चुकी हैं। ये तो 41 करोड़ अट्ठासी लाख आठ हजार की बिड आ चुकी है, यानी आप सोचिए सिर्फ 34 लाख कुछ शेयर अवेलेबल हैं और बिड आ चुकी है 41 करोड़, यानी कि ये कैटेगरी 121 गुना या 122 गुना आप मोटा मोटा मान लें उतनी भर चुकी है। जैसे यहाँ पे आप देखें लगभग 39 लैक्स के आसपास के शेयर ऑफर पे थे, लेकिन लगभग 5 करोड़ के शेयर जो हैं वो उन पे बिड हो चुकी है। और ये बीकन का तो अभी शायद आज पहला या दूसरा दिन है, आज पहला दिन ही है, देखिए ये तो आज खुला है, तो आज खुलते ही ये 16 गुना भर चुका है। अब इनमें जो है हमको देखना है कि अंदर किस कैटेगरी में कितना भरा है, तो वो मैं आपको यहाँ पे इनमें से किसी पे भी आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपको ये बिड के सारे डिटेल्स जो है मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको तीन कैटेगरीज मिलती हैं। सबसे नीचे जो है वो retail investor है। Retail investor कौन होता है? आ, इनका कोई ऐसा नहीं होता कि मैं रिटेल हूँ या आप HNI हैं या आप, जो IPO का बिड दो लाख रुपए से कम पैसा लगा रहा है एक IPO में, वो उस IPO के लिए retail investor है। ध्यान रखें, हो सकता है कि आप एक IPO के लिए आप retail investor हैं क्योंकि आप एक लाख लगा रहे हैं, दूसरे IPO के लिए आप HNI हो जाएंगे अगर आप मान लीजिए ढाई लाख लगा रहे हैं, ठीक है। तो retail investor वो होता है जो दो लाख से कम पैसा लगाता है। तो ये एक retail investor की कैटेगरी होती है। एक नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की कैटेगरी होती है। नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर कौन हो गए? जिनको हम HNI बोलते हैं, जो दो लाख से ज़्यादा रुपए लगा रहे हैं। HNI में भी दो कैटेगरी होती है, एक होता है दो लाख से दस लाख वाली कैटेगरी और एक, एक दस लाख प्लस वाली कैटेगरी। तो वो जो है वो हमारे आते हैं नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स में। और तीसरा हमारा होता है QIBs, जो कि qualified इंस्टीट्यूशनल बायर्स, जिसमें FIIs, DIIs और बड़े म्यूचुअल फंड्स आते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि, कि भाई ये QIBs में जो है वो कितने लोगों ने अप्लाई किया है, नॉन इंस्टीट्यूशनल में यानी HNIs में कितने अप्लाई किया। HNIs में एक कॉर्पोरेट वाला भी सेक्शन होता है जो कि छोटा होता है, बट बड़ा जो है वो आपके सामने ये सेक्शन होता है। देखिए ये बड़ा सेक्शन है। और रिटेल में आप देख सकते हैं कि 28 करोड़ शेयर्स सिर्फ रिटेल में अप्लाई हो चुके हैं, नॉन इंस्टीट्यूशनल में लगभग 13 करोड़ और QIB में सिर्फ अड़सठ लाख, तो टोटल जो है वो लगभग बयालीस करोड़। और ये जो है लास्ट डे काफ़ी जो अपडेट होता रहता है, आप इसमें यहाँ पे ये रिफ्रेश का बटन दबा के और इसको फिर से अपडेट करके देख सकते हैं टाइम टू टाइम कि कितना परसेंट जो है वो भर रहा है। तो यहाँ पे आप ये सारी जो डिटेल्स हैं वो, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ऐसे ही आपको जैसे आज ये, ये आ, बीकन का आज नया खुला है, मान लीजिए बीकन का ये आज खुला है, हाँ बीकन का आज खुला है, तो बीकन का अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो ये देखिए ये आपको दिखाई देगा क्वालिटी QIBs में कितना भरा है, QIBs में FIIs होते हैं हमारे, DIIs होते हैं हमारे, म्यूचुअल फंड्स होते हैं, और NIIs में हमारे कॉर्पोरेट्स होते हैं और HNIs होते हैं। और रिटेल में हमारे जो हैं वो हम इंडिविजुअल रिटेल्स होते हैं। उसमें ये दो कैटेगरी होती है जो कि आपने कट ऑफ पे अप्लाई किया है या आपने प्राइस का बिड डाला है किसी स्पेसिफिक प्राइस का, तो वो दो यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरीज में जो है लोग अप्लाई करते हैं और ये आपका पूरा टोटल है। तो आप किसी भी समय जब IPO खुल गया है और चालू है, आप यहाँ पे आके डिटेल देख सकते हैं कि IPO अभी इस समय कितना भरा है, और जब इसका क्लोजिंग टाइम होगा तो आपको यहीं पे फाइनल फिगर भी मिल जाएगा कि ये टोटल IPO कितना टाइम्स भरा है। मोटा-मोटा बेसिक आपको जो नॉलेज चाहिए वो आपको इस कैटेगरी से मिल जाती है कि बीकन अभी बारह गुना भर चुका है, विलास अभी जो है सोलह गुना भर चुका है और GSM फॉइल्स जो है वो एक सौ इक्कीस गुना अभी इस समय जब मैं ये देख रहा हूँ तब भर चुका है, और ये तीनों आज ओपन है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो IPO इस समय खुले हैं उसमें अभी क्या सब्सक्रिप्शन स्टेटस है, कितने टाइम्स वो भर चुका है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा हो तो एक थम्सअप जरूर दीजिएगा और मेरे के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye, have a good day.